हेलो दोस्तों मैं हूँ चंदन और आप सभी का हेल्फ स्रीज पे स्वागत हैं साथीओ आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं बिहार राज फसल सहायता यूजना के बारे में साथीओ यदि आप बिहार राज फसल सहायता यूजना के अंतरगत फॉर्म फिलब करने में कोई गलती कर दिये हैं जैसे कि आपका नाम फिलब करने में गलती हो गया है आपका एड्रेस फिलब करने में गलती हो गया है पंचैत का नाम फिलब करने में कोई गलती हो गया है या फिर friends आपने फसल का जो नाम वहाँ सेलेक्ट किया था वो बदलना चाहते हैं या फिर अपना खाता नंबर बदलना चाहते हैं खाता नंबर आपका गलस फिलफ हो गया है या फिर आप भूमी का रखवा जो वहाँ पे फिलफ किये थे वो या तो कम फिलब कर दिये थे या फिर ज्यादा फिलब कर दिये थे या फिर उसमें कोई बदलाव करना चाहते हैं या फिर और ही जमीन का डेटेल वहाँ पे एड़ करना चाहते हैं जोड़ना चाहते हैं तो आप लोग सभी काम अब बड़े आहसानी से कर सकती हैं बिहार आप आवेदन करने में यदि कोई गलती कर दिये हैं तो आप परते एक detail को change कर सकते हैं, सुधार कर सकते हैं, correction कर सकते हैं या कहें कि नया सारा detail update कर सकते हैं ऐसे में आप चाहें तो आवेदन में कुछ detail को बढ़ा सकते हैं या फिर कुछ detail को आप कमावी सकते हैं तो फिर्ण्स यदि आप भी बिहार राज फसल सहता यूजना के अंतरगत फॉर्म फिलप किये हैं दूसर पर थाम अपडेट करने के लिए आना होगा इसके ऑफिसियल साइड पे और जैसे ही आपके सामने ऑफिसियल साइड ओपन हो जाएगा फिर्ण्स यहां पे देखेंग होगा और जैसे ही फिर्ण्स आप लॉग इन करते हैं आपका सारा डेटेल यहां पे सो हो जाता है आपको जिस्वी सेक्शन में लगता है कि हमने गलत फिलप कर दिया है जिस्वी सेक्शन में आप बदलाव करना चाहते हैं उस पर किलिक कीजिएगा तो फिर्ण्स वो डाट बड़न पर किलिक कर देना है और जैसें लिए फिर्ण्स दौरा से आपको अना है यहां पे और यहां पे आपको फायनल सब्मिट कर देना है और फैनल सबिट करने के बाद आपका रिसीविंग प्रिंट आउट हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंट्स आपका आवेदन में पूर्ण रूपिन बदलाव हो जाता है और फ्रेंट्स आप लोगों को वता देते हैं आप लोग अपने आवेदन में एक सितंबर 2020 से लेके 15 सितंबर 2020 तक किसी भी परकार का कोई भी आवडेट कर सकती है उसके बाद फ्रेंट्स आप अपने आवेदन में किसी भी परकार का कोई बदलाव नहीं कर पाएंगे और उसके बाद फ्रेंट्स आपका आवेदन आगे की प्रकिरियाओं में चले और यदि आपका आवेजन एक्सेफ्ट हो जाता है तो आप लोगों को प्रती हेक्टियर सारे साथ हजार रुपया आधिकतम दो हेक्टियर तक के लिए आपको मिलता है इस परकार आप इस योजना का लाव ले सकते हैं एक बात और बता दे फ्रेंड्स यदि आप इस योजना को NPCI से लिंक कर लिजिए ताकि जब भी इस योजना का पैसा आया डायरेक्ट आपके बैंक हाता में आ सकते हैं तो इस परकार बड़े आसानी से फसल विमा योजना के अंतरगत आपने आवेजन में कोई भी बदलाव कर सकते हैं दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया हो तो आप से आगले वीडियो में तफ़ता के लिए गुडबाय